दोस्तों आपने ज़रूर HDR के बारे में तो सुना ही होगा, जिसका पूरा नाम हाई डायनेमिक रेंज होता है, जैसे कि HDR videos, HDR photos और HDR displays. अब ऐसे में आप में से बहुत से लोग HDR photos और वीडियोस के बारे में तो जानते ही होंगे, लेकिन शायद आपको HDR display के बारे में बिल्कुल भी पता नहीं होगा। तो दोस्तों ऐसे में आज आपको इस वीडियो में HDR display के बारे में जानकारी दूंगा, जिनका यूज टीवीज और स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले में किया जाता है। और आज के ज़माने में HDR content का और HDR display का दोनों का ही क्रेज़ काफ़ी बढ़ सकता है। तो फिर आपको ये बात तो ज़रूर जानना चाहिए कि HDR content क्या होता है, और अगर आप HDR displays के टीवी या स्मार्टफोन्स ले रहे हैं तो क्यों ले रहे हैं और आपको उनमें क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा एक स्टैंडर्ड डायनेमिक रेंज वाले डिस्प्ले के मुकाबले। सो हेलो गाइस, मेरा नाम है Aftab और आप देख रहे हैं Technical boy Aftab. तो आगे बढ़ते इस वीडियो में दोस्तों, सबसे पहले तो सॉरी क्योंकि मैं अपने चैनल पे एक महीने बाद कोई वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं, क्योंकि मुझे थोड़ा ज़रूरी काम मिल गया था जिसमें मैं बिजी हो गया था। लेकिन अब से पूरी कोशिश रहेगी कि मैं videos back to back post कर सकूँ। तो चलिए अब वीडियो में काम की बात पर आते हैं। दोस्तों अगर आप HDR के बारे में जानते ही नहीं हैं या फिर आपको ये नहीं पता कि HDR क्या होता है, इसको यूज़ कैसे करते हैं और कब करते हैं, और आपके कैमरे में जो HDR का ऑप्शन मिलता है वो कैसे काम करता है, तो फिर ये जानने के लिए आप मेरी पुरानी वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैंने HDR के बारे में बताया है। हालांकि उस वीडियो में मेरी वॉइस थोड़ी ख़राब है, लेकिन अगर आप उस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको HDR का मतलब समझ आ जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया है उस वीडियो का, आप चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों आपने ये बात तो जरूर नोटिस की होगी कि जब भी आप किसी खूबसूरत नज़ारे की फ़ोटोज़ को किसी एक्सपेंसिव और बहुत कमाल के कैमरे से कैप्चर करते हैं, जिससे कि आपकी पिक्चर में बिल्कुल एक्यूरेट कलर्स और डिटेल्स भी आ जाती हैं, या आप उस नज़ारे की एक बहुत अच्छी सी वीडियो कैप्चर कर लेते हैं अपने उसी कैमरे से और वीडियो बहुत अच्छी कैप्चर भी हो जाती है। लेकिन जब आप उस फोटो को या वीडियो को वापस से अपने फ़ोन के डिस्प्ले में या फिर टीवी के डिस्प्ले में प्ले करते हैं तो आपको उस फोटो या वीडियो में वो डिस्प्ले एग्जैक्ट कलर्स बिल्कुल भी नहीं दिखा पाते हैं, जैसा कि आपने उन फोटोज़ या वीडियोज़ को कैप्चर किया था या फिर जैसा कि आपने अपनी आंखों से उस खूबसूरत नज़ारे को रियलिटी में देखा था। ऐसे में हो सकता है कि आपको उस फोटोज़ में या वीडियोज़ में कहीं कलर ज़्यादा ब्राइट देखने को मिले या कहीं डार्क और ब्लैक नज़र आ जाए, तो ऐसे में आपको लगेगा कि कैमरा ही बेकार था जिसने फ़ोटो या वीडियो को ठीक से कैप्चर नहीं किया। लेकिन सच तो यह है कि फ़ोटो और वीडियो को तो कैमरे ने एक्यूरेट डिटेल्स के साथ कैप्चर कर ली और एक्यूरेट कलर्स के साथ भी कैप्चर कर ली, लेकिन आपका डिस्प्ले उन फोटोज़ या वीडियोज़ को उनकी एक्यूरेट कलर्स और डिटेल्स के साथ प्ले करने के लिए सक्षम नहीं था, जो कि आपको एक्यूरेट कलर्स और डिटेल्स को उन वीडियो में दिखा सके, क्योंकि यहाँ पर आपका डिस्प्ले हाई डायनेमिक रेंज को सपोर्ट नहीं कर पाया और आपको जो आउटपुट मिला उसने पूरा का पूरा कचरा कर दिया आपके कंटेंट का। फॉर एग्जाम्पल, आपने किसी फ़ोटो में किसी सीन को देखा जिसमें कलर कंट्रास्ट बहुत अच्छा है, फोटो में जहाँ पर शैडोज़ है वहाँ पर भी अच्छी डिटेल्स है और जहाँ से लाइट ब्लो हो रही है उस जगह को भी बहुत अच्छे से कंट्रोल किया है कैमरे ने, जिससे कि लाइट ब्लो होकर नहीं आ रही है, और कैमरे ने बहुत अच्छे से लाइटिंग को भी कंट्रोल कर लिया है। तो फिर इसका मतलब ये है कि कैमरे से उस फोटो को कैप्चर करने के लिए HDR को काम में लिया गया है, लेकिन जब आप उस सेम फोटो को अपनी स्टैंडर्ड डायनेमिक रेंज वाले डिस्प्ले के टीवी या फिर फ़ोन में देखते हैं तो फिर आपके फ़ोन का डिस्प्ले जो है वो उन फोटो को एक्यूरेट कलर्स और डिटेल्स के साथ शो नहीं कर पाता, यानी कि डिस्प्ले हाई डायनेमिक रेंज को सपोर्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि वो बना है स्टैंडर्ड डायनेमिक रेंज को सपोर्ट करने के लिए, अगर वो हाई डायनेमिक रेंज वाला यानी कि HDR display नहीं है तो। लेकिन फोटो और वीडियो तो HDR वाली थी, जिससे कि डिस्प्ले हाई डायनेमिक रेंज को झेल नहीं पाया और आपको जो आउटपुट मिला एकदम घटिया। तो दोस्तों ऐसे में HDR content को सपोर्ट करने के लिए ही बनाए गए हैं HDR display, जिसमें आप HDR content का मज़ा बहुत अच्छे से उठा पाएंगे और आपको लगेगा कि आप रियलिटी में उस सीन को देख रहे हैं, क्योंकि HDR किसी भी सीन में डिटेल्स काफ़ी अच्छी तरह से इंक्लूड करता है और पूरे सीन में इवन लाइटिंग भी भर देता है। तो दोस्तों अगर आपको ये नहीं पता कि HDR काम कैसे करता है, जिससे कि किसी भी फोटो में इवन लाइटिंग आ जाती है और डिटेल्स काफ़ी भर भर के मिलती है उस फोटो में, तो आप मेरी HDR वाली वीडियोस को सच में एक बार देख सकते हैं, जिससे कि आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आ जाएगा कि HDR काम कैसे करता है। तो ऐसे में दोस्तों आप मार्केट में HDR TVs देख पाएंगे, जहां पर लिखा हो सकता है 4K HDR TV या HDR display, या फिर अगर आपको कोई स्मार्टफोन मिला जिसमें HDR display का सपोर्ट है, तो फिर ऐसे में आप उन सभी डिस्प्ले में जो भी HDR content देखेंगे वो बिल्कुल रियल लगेंगी। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि वीडियो ख़राब आई है या फिर वीडियो को किसी ख़राब कैमरे ने रिकॉर्ड किया है, बल्कि आप जिस तरह अपनी आंखों से ऑब्जेक्ट्स को उनके कलर्स के साथ देखते हैं और डिटेल्स के साथ देखते हैं, उसी तरह सेम आपको HDR display में ऑब्जेक्ट को उनके एग्जैक्ट कलर्स के साथ दिखा पाएगा आपका डिस्प्ले, और आपको लगेगा कि आप बिल्कुल असलियत में उस सीन को देख रहे हैं सामने बैठकर। और HDR display का एम यही है कि आप HDR content का मज़ा ऐसे उठाएं कि कोई सीन रियलिटी में आपके सामने हो। तो दोस्तों यही थी वीडियो HDR को लेकर। मुझे उम्मीद है कि आपको HDR display का मतलब अच्छे से समझ आ गया होगा। दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाइए और हमारे चैनल को भी ग्रो करने में हमारी मदद जरूर कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब भी नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और मैं आपसे जल्दी ही एक और न्यू वीडियो में मिलूंगा। तब तक के लिए good bye and take care.